और लगातार मैं चुनाव वहाँ से लड़ते रही, जीत हार की परवाह किए बिना। तो शिवहर से जो रिश्ता है ना हमारा बहुत ही पुराना है, बहुत ही प्रगाढ़ है, नेता वाला रिश्ता नहीं है। ये है शिवहर का, जैसे कि आनंद मोहन जी अपने को बेटा मानते हैं तो उस नाते मैं बहू हूँ। तो इस तरह का रिश्ता रहा है, सुख में दुख में हर स्थिति में हम उनके लिए खड़े रहे। और हम लोग जब चुनाव वहाँ लड़ते हैं तो जात पात धर्म मजहब कुछ नहीं होता है और ना कोई पार्टी होता है, सिर्फ लवली आनंद और वहाँ की जनता, ये वर्सेस। ये पिछले बार भी जब मेरा बेटा चुनाव लड़ रहा था चेतन आनंद, तो सबसे कम उम्र का विधायक सबसे ज़्यादा वोट छत्तीस हज़ार वोट से जीते। और उस पर से ही तय होता है कि किसको सीट कहाँ से मिलेगा, किसको कहाँ जिताना है, किसको कहाँ, ये सब पर कैंडिडेट को पता नहीं होता है। कैंडिडेट की कोई ये नहीं होता है कि कहाँ क्या, किसको कहाँ जिम्मेवारी मिलेगा, किसको किसका ये होगा, किस कारण से हटाया जाएगा, कौन सर्वे में किसका क्या आया है रिपोर्ट।
इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं लवली आनंद जी, जो कि जेडीयू की शिवहर से उम्मीदवार हैं। आपको शिवहर से उम्मीदवार चुना गया है, आपको कैसा लग रहा है?
शिवहर से आ, हम लोग का ये जो है रिश्ता, ये बहुत पुराना रहा है रिश्ता। शिवहर से लगातार मैं शिवहर में जुड़े रही। इससे पहले मेरे पति आनंद मोहन जी वहाँ से दो बार सांसद रहे और फिर जाके बेटा भी विधायक बना। और लगातार मैं चुनाव वहाँ से लड़ते रही, जीत हार की परवाह किए बिना। तो शिवहर से जो रिश्ता है ना हमारा बहुत ही पुराना है, बहुत ही प्रगाढ़ है, नेता वाला रिश्ता नहीं है। ये है शिवहर का, जैसे कि आनंद मोहन जी अपने को बेटा मानते हैं तो उस नाते मैं बहू हूँ। तो इस तरह का रिश्ता रहा है, सुख में दुख में हर स्थिति में हम उनके लिए खड़े रहे।
पहले भी कांग्रेस के तरफ से आपको उम्मीदवार बनाया गया था शिवहर का, लेकिन उस वक्त जीत हासिल नहीं हो पाई थी। तो अब दोबारा जेडीयू से आप उम्मीदवार हैं वहीं से, तो इस बार क्या नया फॉर्मूला होगा कि इस बार जीत हासिल हो सके?
देखिए, पहले जब कांग्रेस अकेले थी, सिंगल लड़ रही थी, हमें उम्मीदवार इस हुआ, मैं बना उम्मीदवार बनाई गई, तो जनता की डिमांड थी कि मैं उनको किसी भी सूरत पे शिवहर के महान लोगों की इच्छा थी कि चाहे वो जिस पार्टी से भी हो, कांग्रेस में मैं थी तो वहाँ से उम्मीदवार, तो ये जनता की डिमांड पर हुई। और वहाँ पर भी लोगों ने मुझे काफ़ी साथ दिया, जबकि हर जगह अकेले ही चुनाव लड़ रही थी कांग्रेस, तो उसमें भी हमें साथ दिया। और हम लोग जब चुनाव वहाँ लड़ते हैं तो जात पात धर्म मजहब कुछ नहीं होता है और ना कोई पार्टी होता है, सिर्फ लवली आनंद और वहाँ की जनता, ये वर्सेस। हाँ, हर पार्टी के लोग का जो उसमें होता है, पार्टी से उठ करके भी लोग हमें साथ देते थे, देते हैं, और इस जात धर्म से भी, मजहब से उठ के भी लोग साथ देते हैं। तो उन्हीं लोग के जो है विश्वास पे खरे उतरना, उसके सुख दुख में साथ होना, उन लोग के डिमांड पे ही बार बार मैं चुनाव लड़ते रही। जी, तो हार की परवाह परवाह।
जैसा कि आप बता रही थी कि शिवहर से आपके पूरे परिवार का जो नाता है बहुत पुराना रहा है, आपके बेटे भी वहाँ के विधायक हैं, तो जब आप जाएंगी वहाँ की जनता से मिलेंगी तो किस बिना पे आप उनसे जो वोट है उनका वो मांगेंगी, क्या बताएंगी कि आपने क्या क्या किया है वहाँ की जनता के लिए?
देखिए, पिछले बार भी जब मेरा बेटा चुनाव लड़ रहा था चेतन आनंद, तो सबसे कम उम्र का विधायक, सबसे ज़्यादा वोट छत्तीस हज़ार वोट से जीते, और उसमें भी काफ़ी लोगों का समर्थन रहा, सपोर्ट रहा। हर वर्ग, हर पार्टी के लोग पार्टी से उठ के, जात धर्म से उठ के साथ दिया। उसमें एजेंडा था विकास, उसमें था कि डिग्री कॉलेज बनवाना, फिर आपको ये वहाँ का जो समस्या था पुल पुलिया, उसका खोड़ी पकाकर पुल है बहुत बड़ा, उस सब का निर्माण, और ये सब हॉस्पिटल का, स्टेडियम का, रोड का, पुल पुलिये का, इस पे तीन ही साल में चेतन आनंद पूरा जनता के विश्वास पर, भरोसे पे हंड्रेड परसेंट खरा उतरा। और बहुत काम तो अभी तो समय भी है, इतना ज़्यादा काम हुआ इतना कम समय में जो पिछले कितने साल से नहीं हुआ था शिवहर में, तो जितना काम हुआ लोगों के सामने है। उससे पहले भी आनंद मोहन जी बहुत कम समय के लिए जब सांसद थे तो वहाँ पर देखिए घुसखोरी वगैरह ख़त्म हुआ था, कम समय में वहाँ विकास का काम बहुत ज़्यादा हुआ था। लोग जाते तो हमें बताते कि ये भी आनंद मोहन जी का बनवाया हुआ रोड है, ये है, पुल है, पुलिया है, ये सब है। तो लोगों के सामने में जो है जात पात धर्म ये सब कुछ नहीं, सिर्फ विकास बोलता है शिवहर के लोग, और विकास ही हमारा एजेंडा है। जो काम अधूरा है, जो काम नहीं पूरा हुआ, उसको हम लोग आगे पूरा करेंगे, ये हम लोग का उद्देश्य है।
आपको जो उम्मीदवार बनाया गया है शिवहर से, तो रामा देवी का टिकट काट के आपको बनाया गया है जो बनिया समाज से आती हैं, तो ये संभव है कि जो बनिया समाज के लोग हैं वहाँ इस बात से नाराज़ हो सकते हैं, तो उन्हें कैसे मनाइएगा आप?
देखिए, हमको ये सब तो ऊपर से ही तय होता है कि किसको सीट कहाँ से मिलेगा, किसको कहाँ जिताना है, किसको कहाँ, ये सब पर कैंडिडेट को पता नहीं होता है। कैंडिडेट की कोई ये नहीं होता है कि कहाँ क्या, किसको कहाँ जिम्मेवारी मिलेगा, किसको किसका का ये होगा, किस कारण से हटाया जाएगा, कौन सर्वे में किसका क्या आया है रिपोर्ट, ये सब सर्वे करवा के ये लोग करते हैं काम। पूरे चालीसों सीट पर सर्वे हुआ है और किसी कैंडिडेट को पता नहीं है कि किसके पक्ष में जा रहा है, किसके विपक्ष में जा रहा है।
तो इसमें कोई कैंडिडेट की गलती नहीं है। पिछले बार भी आप दो हज़ार उन्नीस में मैं चुनाव नहीं लड़ी थी, लोकसभा का चुनाव नहीं लड़ी थी, और वहाँ पर रमा देवी को ही हमने साथ दिया था। उसमें चेतन आनंद भी जब विधायक भी नहीं थे, हर जगह घूम घूम के मंच शेयर करके ओपनली कि जब हम साथ देते हैं तो खुल के देते हैं, नहीं देते तो हमने पूरा इतना मेहनत किया, इतना मेहनत की, खुद कैंडिडेट नहीं कि उतना काम की होगी जितना हम लोगों ने दिखाया उन्नीस में रमा देवी को सपोर्ट करके। फिर आप देखिए बेलसन सीट में हम लोगों ने वहाँ पर काफ़ी उम्मीदवार थे, लेकिन वहाँ पर हम लोगों ने संजय गुप्ता को भेजा। तो हम लोग जात पात धर्म मजहब नहीं करते हैं, हम तो चाहेंगे कि भाई विकास के लिए हुआ है, ये ऊपर से तय हुआ है, ये हम लोग को पार्टी ने भेजा है, और जो पार्टी पार्टी जब जो निर्णय लेता है उसमें सबको साथ देना चाहिए। ये चालीस का चालीस सीट जीतना उद्देश्य होता है हम लोग का कि चालीस सीट कैसे निकले, तो उसमें सब लोग को, हमको नहीं लगता है कोई नाराज़गी होगी किन्हीं को भी, ऐसा कुछ नहीं लग रहा है, क्योंकि सब लोगों का सपोर्ट हमें मिल रहा है। लोगों में देखते हैं काफ़ी उत्साह है, काफ़ी लोग हमें फ़ोन कर कर के शुभकामना दे रहे हैं, आशीर्वाद दे रहे हैं। उसमें वैश्य समाज के लोग भी हमें काफ़ी दे रहे हैं। तो इसलिए कहीं कि जात पात कहीं है नहीं, ऐसा नहीं लग रहा है, और ना हमें कोई नाराज़गी नज़र आ रहा है। खास करके शिवहर जैसा जोग में तो हम सब सब लोगों ने हमें साथ दिया है, और आगे भी हमें लगता है कि ये लोग देते रहेंगे।
अगर बात करें तो आपके परिवार पे यह आरोप लगता है कि लालू यादव ने जो कानून थे जेल के उसमें बदलाव करके आनंद मोहन को जेल से बाहर निकाला, उसके बाद भी राजद का साथ सभी ने छोड़ दिया, तो इसको लेकर भी सवाल खड़े किए जाते हैं।
नहीं, आप लोग तमाम लोग को जानते हैं कि माननीय मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री जो है नीतीश जी, इन्होंने कानून में बदलाव ला करके आनंद मोहन जी को बाहर निकाले, कानून में बदलाव ला करके। और उस समय में जो था, क्योंकि हर स्टेट में ये था कि जो सुप्रीम कोर्ट का था उस पर कि जो स्टेट का फैसला कितने दिन के बाद छोड़ने, तो उस वही एक चीज़ को फॉलो किया गया। तो इसमें हम लोग तो किसी को ये नहीं करते हैं कि किसने, हम तो मान जान रहे हैं कि नीतीश कुमार जी ने ये किए जिसमें बाहर हैं।
अगर बात करें कि
और सिर्फ आनंद मोहन जी के लिए कानून में ये नहीं हुआ है, बहुत सारे इसमें जो है बंदी वो सबके लिए हुआ। अट्ठाईस बंदी का उसमें था कि वो तमाम बंदी के लिए कानून में बदलाव हुआ था जो सुप्रीम कोर्ट के निर्देश पर, तो उस अनुसार फॉलो हुआ है।
अगर बात करें तो कि सबसे बड़ी वजह क्या रही राजद का साथ छोड़कर जे डी यू ज्वाइन करने की?
आप लोग तमाम लोग जान रहे हैं कि विकास हमारा मुद्दा है, जात पात ये में नहीं हम लोग भरोसा करते हैं। और जब हम देखें कि नीतीश जी का जो है एक सिद्धांत, माननीय मुख्यमंत्री जो बिहार हैं, वो काफ़ी विकास का काम किए हैं। आज बिहार की कहाँ से कहाँ पहुँच गया, किस तरह से पहले था और आज बिहार में विकास की जो है दरिया बह रही है, तो सारा कुछ श्रेय माननीय मुख्यमंत्री जी को जाते हैं। इनके नीति और सिद्धांत से प्रभावित होकर के हमने फैसला लिया कि हम लोग इनके साथ रहेंगे, चाहे कि बिहार का भलाई हो सके, बिहार में अच्छा हो सके, और केंद्र में भी सरकार है, डबल इंजन की सरकार में ही विकास का विकास हो सकता है बिहार का।